हालो व्यूवर्स, आप देख सकते हैं, यह आज मेरे पास बड़ा ही प्यारा सा पौधा है, इसे कई नामों से जाना जाता है, ड्वाफ, एलेफेंट, इयर, या फिर अलोकेसिया कुकुलाता, या फिर बुद्धास, पाम, बुद्धास, प्लांट कई नाम से इस पौधे को आप देख सकते हैं, इसके पत्ते कैसे बड़े बड़े और एकदम पाम की शेप में हैं, इस तरह से, तो यह बड़ा ही सुन्दर और नमेंटल प्लांट है, और इस पौधे की खूब सूरती इसके पत्तों से आती है, तो आज हम इस पौधे के बारे में बात करेंगे, किस इसकी स्टेम देख सकते हैं, इसकी स्टेम बहुत ही सौफट एंड डेलिकेट होती है, तो जब आप इस पौधे को पानी दें, तो थोड़ा पानी आपको ख्याल से देना है, क्योंकि बहुत जादा फ्रिक्वेंसी में अगर आप इसको पानी देंगे, तो इसकी जो जो सूखी एक से डेढ दो इंच तक सूखी लगे, तो आप इसे भर के पानी दें, जैसे आप देख सकते हैं, इसकी मिट्टी अभी भी इसमें नमी है, तो नमी इसके आसपास रहे, उसमें कोई प्राब्लम नहीं है, लेकिन इसकी मिट्टी पूरी गीली, एकदम चिकनी पूर ज़्यादा फ्रीक्वेंसी में नहीं देना है, सर्दियों में तो और थोड़ा रुक के आपने पानी देना है, टेनरली ये पौधा ओवर वाटरिंग की वज़े से ही खराब होता है, तो पानी का आपने थोड़ा ख्याल रखना है, तो आप इसे पानी दें और रेगिलरली इसकी गुड़ाई वगरा करते रहे, इसको आप नॉर्मली अपने खुर्पी से या जो एक फोक आती है, उससे आप इसको गुड़ाई कर सकते हैं, ताकि इसमें मिट्टी में एर की कपासिटी अच्छी रहे, और अंदर अगर कोई पानी इकठा हो रहे है, तो वो उड़त करें कि आपने कैसी मिट्टी में आपने इस पौधे को लगाए, अगर आपकी सोईल वेल ड्रेंड नहीं है और सपोस बहुत चिकनी मिट्टी है, पानी पूरे टाइम ठेरा रहेगा, तो भी आपका पौधा खराब हो जाएगा, और ये भी चेक करें कि आप कितने इंटेव पर किस फ्रीक्वेंसी से आप इसको पानी दे रहे हैं, बहुत जल्दी जल्दी आप इसे पानी ना दे, जब आपको लगे कि मिट्टी अच्छे से सूख गई है, एक से डेड इंच, तो आप अच्छे से पानी दे, पूरा भर के पानी दे, जहां तक कि इस पौधी की लोक कितना फ्रेश है, तो यह इस लिए क्योंकि हमने इसे चाय में रखा हुआ है, हमने इसकी प्लेसिंग ही ऐसे करी हुई है, कि इसे पूरे दिन भार ब्राइट सुनलाइट मिलती है, लेकिन इन डाइरेक्ट, बिलकुल भी डाइरेक्ट संलाइट इसे नहीं मिलती है, तो चा इसका जो लोकेशन है वो थोड़ा शेड में हो आप चाहें तो अगर आपकी बैलकनी में इन डारेक्ट सनलाइट आती है तो आप बहां पे रखें या फिर अपने टेरेस पे लौफ्ट के नीचे रखें जहां इन डारेक्ट सनलाइट इसे पूरे दिन भर मिलती रहें विंटर्स में आप इसे फुल सनलाइट में रख सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है विंटर्स में आप इसे फुल सनलाइट में रखें गुनगुनी धूप होती है पौधे को अच्छे लगेगी लेकिन थोड़ा सा समर में डायरेक्ट सनलाइट अवाइड करें जहां तक कि इस प वहाँ पर आपने इसे लगाया हुआ है और आप इसकी मित्ली बार-बार चेंज नहीं कर सकते हैं तो आप इसे साल में दो बार बरसात में और जैसे जुलाई अगस्त और सर्दियों में फिर फेब्ररी में एक से दो मुठी वर्मी कॉम्पोस्ट ऐसे इसमें डाल दें और जै सकते हैं यह पौधा जैसे जैसे बड़ा होता जाता है वैसे वैसे यहां नीचे से और भी पौधे निकल निकल के आते हैं तो आप उन्हें भी निकाल के या तो प्रोपगेट कर सकते हैं या फिर इसमें ऐसे भरा भरा रहने दें या निकाल के गिफ्टिंग के लिए तो अभी तो इसमें flowers नहीं है पर वो flowers भी बहुत खूबसूरत लगते हैं और इस पौधे को और भी attractive बनाते हैं इस पौधे में generally मैंने कभी best attack देखा नहीं पर कई लोग बोलते हैं कि white spots हो जाते हैं कीडा लग जाता है तो अगर आपको लग रहा है कि आपके पौधे में white का spray कर सकते हैं साथ ही आप चाहें तो इसकी soil में थोड़ी सी नीम खली भी मिला सकते हैं उससे भी थोड़ा ये fungal attack से बचा रहेगा तो इस तरह से आप अपने पौधे को fungal attack से बचा सकते हैं थोड़ा इसमें बार बार यहीं बोल रही हूं आपको थोड़ा पानी का ख्य हैं हमने देख लिया कि इसको well trained soil चाहिए होता है शेड में रखें आप indoor रखें या outdoor रखें शेड में रखें ऐसी जगे रखें जहां इसे खुली हवा पानी मिलती रहे तो आप देख सकते हैं आज हमने यह एक allocation की एक cutting निकाली है इसके जड़ आप देखो कितने अच्छे स vision method से इस तरह से आप आसानी से propagate कर सकते हैं तो आएए इस पौधे को हम अपने गमले में लगाते हैं जिसको हमने प्रपर garden soil से रडी किया है garden soil जो है हमारी उसकी texture बहुत अच्छा है proper well trained soil है लोमी soil है उसमें यह पौधा बहुत अच्छे से चल जाएगा तो आएए इस पौ और इसमें हम हमारा यह जो एलोकेसिया की cutting हमने निकाली है इस cutting को आज हम इस अपने प्यारे से ceramic planter में लगाएंगे तो आएए लगाते हैं आप देखिए इसके पत्ते कितने प्यारे हैं कितने लंबे लंबे हैं अब इनके पत्तों का आप शेप देखिए एकदम पाम जैस लगे हुए होते हैं तो थाइलेंड में तो इस पौधे को बड़ा ही auspicious माना जाता है शुब माना जाता है और हर किसी के लिए लखी माना जाता है पर यहां पर इंडिया में हम इसे as a ornamental plant ग्रो करते हैं तो इसको मैं इस प्यार से ceramic planter में लगाऊंगी इसकी जो मिट्टी है वो मिट्टी भी हम पूरी चेंज कर देंगे तो इस तरह से थोड़ा सा हम इसको लूज करके इसकी मिट्टी निकाल देंगे तो जबी भी आप plant कोई नया पौधा लगाएं तो उस ceramic planter में या कोई भी गमला है मिट्टी का भी गमला है तो उसमें जो भी मिट्टी है पुरानी उस पूरी मिट्टी को खाली कर दें और fresh garden soil डालें इससे जो पौधे के लिए nutrients चाहिए होता है वो सब कुछ garden soil में होता है वो सब कुछ फिर fresh तरीके से पौधे को मिलता है क्योंकि नई cutting हम लगा रहे हैं तो उस पौधे को grow करने के लिए nourishment भी चाहिए तो हम इसमें proper garden soil डाल रहे हैं हम इसमें कुछ भी cocoa पी तो बिल्कुल भी avoid करें आप इस पौधे में डालना इस पौधे की मिट्टी में डालन आप इस तरह से अपनी अच्छी सी मिट्टी वेल रेंड मिट्टी बना सकते हैं पर यहां पर हमने garden soil ली है garden soil आप देख सकते हैं इसका texture बहुत ही अच्छा है यह देखी एक दम ही loose है तो इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं रुकेगा तो हम इसी में अपनी cutting को grow करेंगे त इसमें थोड़ी से नीचे soil डाल दी इसमें यह पौधे को plant कर दिया और फिर चारों तरफ से हमसरा मिट्टी डाल देंगे ताकि यह अच्छे से set हो जाए और बिल्कुल भी इधर उदर गिरेने तो इस तरह से आप इस पौधे को बड़े ही आराम से propagate कर सकते हैं root division method से इसे grow नहीं हो पाते हैं आपको इसको proper नीचे से ही जैसे मैंने आपको दिखाया था अभी proper नीचे से ही निकालना पड़ेगा और वहां से आप निकालके इसे अच्छे से grow करें थोड़े टाइम में जब यह पौधा इसमें set हो जाएगा तो इसमें अगल बगल से और भी इ कि आपका ceramic planter इतने पौधे के लिए efficient नहीं है तो आप उसमें से भी कुछ पौधे निकालके और दूसरे किसी ceramic planter में shift कर सकते हैं garden में लगा सकते हैं या फिर किसी को gift कर दीचे तो that will be nice इस तरह से आप इस प्यार इसे पौधे की मिट्टी तयार करके इसको propagate कर सकते हैं दे जरू करें साथ ही मेरी चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाबाई